इस समय मैं भोपाल में हूँ। भोपाल में एक खास मौके पर आया हूँ और ये खास मौका है पांच पांच वंदे भारत को एक साथ हरी झंडी दिखाना। और खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हरी झंडी दिखा रहे हैं और उस ट्रेन के अंदर मौजूद हूं जो भोपाल से Indore जा रही है। 248 किलोमीटर का यह सफ़र है। जब यह ट्रेन कमर्शियल रन में चलेगी तो इसके बीच में सिर्फ एक स्टॉपेज होगा, यानी भोपाल से ट्रेन चलेगी, उज्जैन रुकेगी और उज्जैन के बाद सीधा Indore. तो तमाम ऐसी जगहें हैं जो इससे जुड़ती हैं, क्योंकि उज्जैन की जब हम बात करते हैं तो महाकाल का नाम आता है और बहुत से भक्त हैं देश भर में जो वहाँ जाना पसंद करते हैं या जब महाकाल उनको बुलाते हैं तो वो वहाँ पहुँचते हैं। और इस समय मैं ट्रेन में मौजूद हूँ एक डिब्बे के अंदर, और ये डिब्बा अपने आप में खास है। खास इसलिए है क्योंकि Railway के कर्मचारी इसमें सफ़र कर रहे हैं। आइए उन लोगों से बात करते हैं कि आखिरकार वंदे भारत से क्या एक्सपेक्टेशन है। हमारे साथ कई लोग हैं और उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार जो सफ़र है वो किस तरह से बदल रहा है। क्या नाम है आपका और आप क्या करते हैं?
मैं डीआरएम ऑफिस में हूँ, दीप्ति तिवारी मेरा नाम है।
तो दीप्ति जी, ये ट्रेन एक रेगुलर रन में जब चलना शुरू होगी तो क्या लगता है उज्जैन के भक्तों के लिए एक तोहफा कहा जा सकता है?
जी बिल्कुल, सभी लोग जाएंगे उसमें तो हिंदू धर्म में सभी लोग जाएंगे वहाँ पर तो।
और ये सफ़र कैसा रहेगा?
बहुत अच्छा रहेगा, सुखदाई रहेगा।
तो सुखदाई सफ़र रहने की बात कही जा रही क्योंकि सेमी हाई स्पीड ट्रेन है और सेमी हाई स्पीड ट्रेन यानी एक ऐसी ट्रेन जिसको 160 kmph की रफ्तार पर चलाया जा सकता है। लेकिन यह ट्रैक जिस पर हम चलेंगे वह 160 kmph के लिए मुफीद नहीं है, 110 kmph के लिए मुफीद है। मैक्सिमम स्पीड उतनी हो सकती है। यहाँ कुछ और लोग हैं, उनसे बात करते हैं। क्या नाम है भाई साहब आपका?
अजय कुमार सेन।
तो अजय जी, इस सफ़र में आप निकल रहे हैं और इस ट्रेन के अंदर की जो सीटें मैं देख रहा था, एक अलग रंग दिया गया है, क्या इसके पीछे सोचना है, इसे ये डिफरेंट हो?
नहीं, थोड़ा डिफरेंट, क्योंकि वंदे भारत नई ट्रेन है तो कुछ अलग दिखने के लिए देखा आपने ये semi speed high speed train बनाई है तो इसका लुक भी अलग है, तो इस, इसके अकॉर्डिंग सीट वगैरह और बाकी चीज़ों को भी उन्होंने उसको मॉडिफाई किया है।
तो यहाँ पर एक अलग रंग दिया गया है। मैम, आपका क्या नाम है?
मेरा नाम सपना जंघेला है, मैं जेई ड्राइंग हूँ, डीआरएम ऑफिस आरकेएमपी में पोस्टेड हूँ।
सपना जी, देश भर के लोगों के लिए अगर हम कहें, आप कुछ बताएं कि इस ट्रेन में सफ़र करें और भोपाल से Indore जाएं तो क्यों जाएं?
इसीलिए क्योंकि ये सेमी हाई स्पीड ट्रेन है और बदलते भारत की नई पहचान है। हमारे देश में इतनी तरक्की हो चुकी है कि जहां डीजल से इंजन से शुरुआत हुई थी, स्टीम इंजन से शुरुआत हुई थी, आज हम वंदे भारत के सेमी हाई स्पीड के दौर पे जा रहे हैं, जो कि विदेशों में चलती थी और अब हमारे यहाँ पर भी है। तो ये हमारे लिए गौरव की बात है ना, इसमें सफ़र करना हमारे लिए और भारतवासियों के लिए बहुत अच्छी बात है।
ये कहीं ना कहीं हर भारतवासी को ये गौरव लगता है कि इस ऐसी ट्रेन जो स्वदेश में निर्मित है, आईसीएफ में बनी है और यहीं पर इसको डिजाइन किया गया है। खास बात यह है कि इसका आईपीआर भी देश के पास ही है और सबसे बड़ी बात यह है कि ट्रेन सेट की लंबे समय से बात की जा रही थी और हर बार नई नई बातें आती थीं कि फलां कंपनी आएगी, वो ट्रेन सेट लेके आएगी या दूसरी कंपनी आएगी। एक बाहरी कंपनी ने यहाँ ट्रायल भी किए और उस कंपनी का मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन वो ट्रायल कहा जाता है सफल नहीं रहे। लेकिन इन सब के बीच जब Vande Bharat Express को बनाना शुरू किया गया तो कहीं ना कहीं एक नई उमंग पैदा हुई। कई लोगों को यह था कि ये ट्रेन नहीं बन सकती है, भारत में कैसे बनेगी, लेकिन यह ट्रेन भारत में बनी और जिस टीम ने यह बनाया उसके ऊपर केस भी डाल दिया गया। यानी ऐसी ज्यादा राजनीति चली Railway के अंदर, उनको परेशान भी किया गया, लेकिन चीजें बदली। और उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद दोबारा कहीं ना कहीं Vande Bharat Express ने रफ्तार पकड़ी है। अब सीधा सीधा टारगेट है कि 75 Vande Bharat Express को जल्द से जल्द देश के कोने-कोने में चलाया जाना है और उसके बाद स्लीपर वर्जन आएगा और ऐसा कहा जा रहा है कि 400 वंदे भारत ट्रेनें चलाई जाएंगी। 400 वंदे भारत ट्रेनों का पूरा का पूरा खाका तैयार हो चुका है। तो यहाँ आप जोश देख सकते हैं कि किस तरह का जोश है। और आने वाले दिनों की बात करें तो वंदे भारत मेट्रो भी चलेगी, यानी वंदे मेट्रो की भी तैयारी है। तो हर तरीके से Railway को बदलने की तैयारी हो रही है। कैमरामैन हीरा मंडल के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, भोपाल।